नमस्कार दोस्तो मैं डॉक्टर संदीप दोस्तो हाजिरूँँ आपके संदीव नहीं वीडियो के साथ हैं तो दोस्तों यह देखें आप यह है रूमी शिंगरफ बहुत ही पुछ कोटी की यह शिंगरफ है और बाकी और कुछ शिंगरफ आती है जो इससे भी अच्छी क्वा तो वह शंग्रफ डिख्वी्या में मिलने में तो इसवजaja से यह वाली शंग्रफ मैं लेकेैं हूं हँला कि यह बहौत ही अच्ञी क्वालटी की शंग्रफ है वगर मैं शिंग्रफ यूज़ 크 तो कुछ अलग ही चीज होती है आप मेरी पिछली वीडियो में देख सकते हैं उस तरीके की शिंग्रफ यूट्यूब के उपर किसी ने अभी तक नहीं दिखाई अभी तक किसी ने यूट्यूब पे उस तरीके की शिंग्रफ नहीं दिखाई आहम तोर पर जो यह शिंग्रफ मैं आपको दिखा रहूं यही वाली शिंग्रफ दिखाते हैं और या फिर इससे भी निचले लेवल लगी आप दोस्तों आज मेरी यह वीडियो अपलोड हो रही है और आज से पहले की वीडियो आप देखना उनमें आपको पता लगेगा कि किस तरीके की शिंग्रफ मैंने दिखा रखी है जो इससे भी लो क्वाल्टी की शिंग्रफ होती है वो भी मैंने दिखा रखी यूट्योब पे और उसकी भी भजम बनाई आए उसका भी रिजल ठीक था कि मिलता मगर ये चीज स्पैशल होती है और जो पहले बीच में मैंने बनाई थी वो उसके तो कहने ही किया तो दोस्तों आते हैं मुद्दे की बात पे तो आज ये योग मैं बता रहा हूँ शुक्राणूओं की संख्या बढ़ाने के लिए दोस्तों जिन भाईयों के स्पर्म काउंट लो हैं जिनके शुक्राणू कम हैं और काफी द्वाईयां खाने के बाद उनके शुक्राणू नहीं बढ़े तो वो मेरे भाई मेरे इस योग को पंदरा दिन से लेके एक महिने तक यूज करें शुक शुक्राणूं की फोजें खड़ी हो जाएंगी दोस्तों जिनके स्पर्म थोड़े बहुत कम है वो अगर इसी योग को पंदरा दिन भी यूज कर लेते हैं तो उनके शुक्राणू फुल हो जाएंगे तो इसे बनाने का तरीका दोस्तों मैं बताता हूं सबसे पहले आपक 25 ग्राम की आप दो डली ले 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 या 10 ले ले या 100 ले ले बस ध्यान यह रखना है 20 से 20 ग्राम की हो 30 की नहोग की ड्ली नहोग अब आपको क्या करना है एक चीनी मिटी का कप ले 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 और एक कडाही में रेत डाल के उस कप को उस कडाही में रख दे रेत के अंदर वो दब जाए उपर से बस आधा अधा इंच उसके कोने निकले वे हों ताकि उस कप में रेत वगरा ना डले अब उसके नीचे आपको हलकी हलकी आग जला दे नहीं है और उस कप के अंदर आपको रख देना है इस शिंगरफ की डली को आप दो ले लें दस ले लें जितनी आपकी इच्छा है जितनी आप बनाना चाहें उतनी आप ले लें बाकि इसके लिए आपको इसमें चोवा देना खुर्पी बूटी के रसका यानि कि अगर आप 25 ग्राम शिंग्रब की भसंग बनाते हैं तो आपको उसमें 200 ग्राम खुर्पी बूटी के रसका चोवा देना है आप खुर्पी बूटी के रसका चोवा दें और चोवा देते रहे नीचे आग जलती रहे चोवा देते रहे और जब यह आपका रस पूरा हो जाएगा उस ताइम आपकी ये शिंग्रफ बिल्कुल भसंग हो चुकी है बिल्कुल तो इसके बाद आप इस शिंग्रफ को तोड़ें और अपनी उंग्ली पे खाली रगड़ें खाली दोस्तो इस तरीके से शिंग्रफ को रगड़ना है इस तरीके से आप एक मिनट ऐसे रगड़ दें तो जो शिंग्रफ आपकी उंग्लियों पे होगी वो उंग्लियों की द इतना रगणने से उस शिंगरफ की चमक खत्म हो जाएगी और यही इस शिंगरफ की भस्म की यही पहचान है जो खुर्पी बूटी के रस्में बनेगा एक मिनट इस तरीके से आप रगणते हैं शिंगरफ का छोटा सा एक टुकडा लेके जैसे यह टुकडा ले लिया यह आप देखें और इस तरीके से आपने इसे रगणा सभी से दोस्तों रात का टाइम के लिए दिखनी पा रहा है यह शिंगरफ जैसे ले लिए मैं फ्लाशलाइट बंद करके आपको दिखाने कोशिश करता हूँ यह शिंगरफ ले लिए और इस तरीके से रगड़ी एक मिनट और एक मिनट के बाद उसे देखना है अगर उसकी चमक बिलुकल खतम हो जाएगी तो वो आपकी शिंगरफ की भस्म तयार है और अगर चमक खतम नहीं होती तो उसमें अभी थोड़ी सी कसर है उसे थोड़ा सा चोगा और दे रहे तो बाकी दोस्तो उसके बाद जब हमारी यह भस्म तयार हो जाएगी तो इसमें से आपको मैं जो जिस क्वांटिटी में मैं आपको बता रहूं उसी तरीके से आप कम बढ़ती अपने हिसाब से आप बना सकते हो आपको इसमें से 10 ग्राम शिंगरफ भस्म ले ले नहीं है और एक खरल में डालनी है और दो मिनट खरल करना दोस्तो जादा नहीं बस दो मिनट दो मिन खाना खाने के बाद और इसके अलावा दोस्तो इसी ख्युक्रणों की कमी तो दोस्तों यह चीज लाजवाब है अबabyte को क्या करना है 10 ग्राम शिंगरब भस्म, 20 ग्राम अभरक भस्म, 20 ग्राम लोहा भस्म, 10 ग्राम केसर, 10 ग्राम रेगमाही, 25 ग्राम अकरकरा इरानी और दस ग्राम शिलाजीत, तीस ग्राम बंग भस्म और पचास ग्राम सफेद मूसली और दोस्तों पाँच ग्राम इसमें आपको मिलाना है कुष्टा तंबा, कम से कम 21 आगवाला बाकि इसके अलावा आप और ज़्यादा आगवाला डालते हैं और ज़्यादा पावरफूल कुष्टा तंबा डालते हैं तो बहुत अच्छी बात है, अब दोस्तों जो जड़ी बूटियां इन्हें अलग पीस लेना और जो भस्में हैं उन्हें शिंगरब भस्म के साथ डालके और आदा गंटा इनकी रगडाई कर देना है आदा गंटा रगडाई करने के बाद जो हमारी जड़ी बूटियां है रेगमाई है इन्हें अलग से पीस के पावडर बना के कपड़ चान करके इसके अंदर मिक्स कर देना है और दोस्तों बढ के दूद को इसमें आपको शामिल करना बढ का दूद आप डालें घुटाई उतनी मोटी गोली हो जो असानी से निगली जा सके उतनी मोटी गोली आप बना लें सुबए शाम ये आप दूद के साथ लें खाना खाने के बाद और खाने पीने पे खास ध्याम दें दूद, घी, दई, लसी, ताजे, फल, हरी, सबजियां इन चीजों का जादा से ज़्या इशा ये आपको इनका सक्त प्रहेज करना है इसके अलावा दोस्तों सेक्स अस्त में तुन बिलुकुल नहीं करना इस चीज को त्याग देना एक महीने के लिए और एक महीना इसे खाने के बाद दोस्तों आप मुझे अपनी कंडिशन बताना इस दवा के गुण गाते आप न थी तो ये शिंग्रफ भसम अभी मेरे पास अवलवल है किसी भी भाई को ये मंगवानी हो तो ये शिंग्रफ भसम मंगवा सकते हैं और बाकी इस शिंग्रफ को मैं कल तयार कर रहा हूं और तीन-चार दिन के अंदर इसकी गोलियां तयार की जाएंगी किसी भी भाई को ये गोलियां मंगवानी हो तो वो मेरा भाई गोलियां मंगवा सकता है और जिस मेरे भाई को किसी को यह शिंगरभ भसम मंगवानी हो यह मेरे पास कुछ भची हुई है और यह खास करके सर्दियों में ही यूज की जाएगी तो किसी भी मेरे भाई को यह मंगवानी हो तो वो इसे भी मंगवा सकते हैं और इसके अलावा दोस्तो कुष्टा तांबा सो आगवाला वो भी मेरे पास अभी अवैलवल है दो तीन मरीजों का तो किसी मेरे भाई को वो मंगवाना हो तो वो भी मंगवा सकता है और बाकी दोस्तो जाते जाते मैं आपक को यह कहूंगा कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद